Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद को हील और पॉजिटिव ज़रूर कर रहे होंगे। Viewers, आज मैं आपके लिए एक और न्यू रीडिंग करने जा रही हूँ। आपके पर्सन के लेट नाइट थॉट यहाँ पर हम देखने वाले हैं। ये रीडिंग जनरल कलेक्टिव और Timeless reading है, सभी लोगों के लिए रीडिंग की जा रही है। हो सकता है हर एक से हर एक बात रेजोनेट ना हो, जो बातें आपसे रेजोनेट हो वो रख लेना, बाकी को इग्नोर कर दीजिएगा। रीडिंग से अगर आपको क्लैरिटी मिलती है, हेल्प मिलती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। चलिए रीडिंग हम स्टार्ट करते हैं। रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बताऊंगी, ये रीडिंग जनरल कलेक्टिव है तो आप सभी लोगों के लिए रीडिंग की जा रही है, इस बात का ध्यान रखें। हो सकता है कुछ बातें रेजोनेट हो, कुछ ना भी हो। समटाइम रीडिंग हंड्रेड परसेंट भी रेजोनेट कर जाती है, समटाइम नहीं भी करती है। तो ओपन माइंड से इस रीडिंग को देखें, ज़बरदस्ती अपने आप को फिट करने की रीडिंग में बिल्कुल भी कोशिश ना करें। चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं, देखते हैं जिस व्यक्ति को लेके आप ये रीडिंग देख रहे हो उस व्यक्ति के आज आपको लेके क्या थॉट है, उनके मन में, उनके दिल में, दिमाग में आपको लेके आज रात क्या कुछ चल रहा है। So please divine universe, angels, please help us, please guide us, मुझे बताएं। मेरे व्यूवर जिस व्यक्ति को लेके रीडिंग देख रहे हैं उनके करंट थॉट फीलिंग आज रात की क्या है मेरे व्यूवर्स को लेके। ओके, पहला ही कार्ड आया है आपके लिए कमिंग टुगेदर का, ठीक है। Wow, we have a number twenty, blossoming की एनर्जी आई है। We have number two, number two two two. हो सकता है जब आप इस रीडिंग को देखना स्टार्ट करें आपके सामने ट्रिपल टू की एनर्जी आए। ट्रिपल टू नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट नंबर मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए नगर नज़र आ रहा है। नंबर फोर हार्ट चक्रा की एनर्जी आई है, फिर आया नंबर ज़ीरो ट्रस्ट की एनर्जी आई है, and we have number three, ठीक है। इसके अलावा नंबर सिक्स की एनर्जी यहाँ पर आई है हमारे पास। We have number three six three, ठीक है। ये एक डबलिंग नंबर है। नंबर फोर की एनर्जी फिर अगेन हमारे पास है। नंबर सेवन आया है। इसके अलावा नंबर सिक्स की एनर्जी आई है, ठीक है। और ये भी कार्ड आना चाह रहा है, नंबर फोर की एनर्जी है। तो यहाँ पे मुझे ट्रिपल फोर मिला है आज की रीडिंग में, ट्रिपल टू मिला है और नंबर सिक्स मिला है, नंबर थ्री मिला है, ठीक है। तो ये नंबर मुझे आप लोगों के लिए यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। बॉटम की एनर्जी आई है रीबिल्ड की, जो कि कहीं ना कहीं टावर को दिखाता है, ठीक है, आपके कनेक्शन में। लेकिन टावर के साथ साथ एनर्जी आई है रीबिल्ड की, तो इसको हम अभी देखेंगे क्योंकि टावर को रीबिल्ड करने की कोशिश करी है, यानी टावर से जो डिस्ट्रक्शन हुआ है, तो यहाँ पे जो टावर है Viewers वो कहीं ना कहीं बात करता है टावर से आए हुए नुकसान की भरपाई को, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं क्या कुछ है आपके पर्सन के मन में, क्योंकि भरपाई की बात आई है तो बहुत कुछ होगा जो आपके लिए होगा। सबसे पहले यूनिवर्स कमिंग टुगेदर की एनर्जी को क्लेरिफाई करें। कमिंग टुगेदर क्यों आया इस व्यक्ति के मन में, क्यों ये व्यक्ति मेरे Viewers के नज़दीक आना चाहते हैं, क्यों ये इनके साथ में रिश्ता बनाना चाहते हैं, क्या वजह है?
सोलमेट, आप उनकी, आपकी जो वजह है, आपके रिश्ते की जो वजह है, वही ये व्यूअर्स सबसे इम्पोर्टेंट है कि ये रिश्ता सोलमेट का रिश्ता है, ये उनको एहसास हो रहा है। इसी वजह से आपका जो पर्सन है आपके नज़दीक आना चाहता है या फिर आपके साथ में रिश्ता बनाना चाहता है। उनको एक डिवाइन कनेक्शन फील हो रहा है, उनको आप अपने लेवल के, अपने टाइप के महसूस हो रहे हो, जिस लाइक कि एक बॉन्डिंग महसूस हो रही है, जहाँ पर आपके पर्सन को नहीं पता डिवाइन कनेक्शन क्या होता है, उनको इन चीज़ों में मे बी बिलीव है नहीं है, इसको हम नहीं यहाँ पर डिस्कस करेंगे। लेकिन एक चीज़ है कि उनको ये नहीं पता कि डिवाइन कनेक्शन क्या होते हैं, सोलमेट क्या होते हैं, वो इन चीज़ों को मे बी नहीं जानते हैं। ठीक है, बिलीव कर सकते हैं, अगर उनको समझाया जाए तो उनको बिलीव हो जाएगा, लेकिन उनको ये चीज़ें अभी तक नहीं पता है। ऐसा नज़र आ रहा है जैसे अभी तक उन्होंने इन चीज़ों को डिस्कवर नहीं किया है। लेकिन उनकी जो अंतरात्मा है आपके पर्सन की, वो इन चीज़ों को फ़ील करने लगी, क्योंकि देखो आत्मा से कुछ नहीं छुपा। आत्मा जो होती है ट्रैवल करती है, उसके पास में बहुत सारे एक्सपीरियंसेस होते हैं जो इंसान की आत्मा में इनबिल्ड होते हैं। मेमोरी हमारी माइंड से जुड़ी हुई होती है, जो हम इस जीवन में ही कहीं ना कहीं ऑब्जर्व करते हैं, एक्सपीरियंस करते हैं और उनके बेसिस पे अपना एक परसेप्शन बनाते हैं। तो लेकिन जो आत्मा होती है ना, किसी के साथ में जब कनेक्ट होती है तो उसको वो बता देती है कि यार इसके साथ में मेरा जो रिश्ता है वो क्या है, इसको समझने की कोशिश करो, जिसको हम दिल बोलते हैं, जिसको हम मन बोलते हैं। यहाँ पर इंट्यूशनल लेवल की बात होती है, यहाँ पर प्रैक्टिकल लेवल की बात नहीं होती है। यहाँ पे दिमागी रूप की, दिमागी चीज़ों को हम जो देखते हैं, आंखों से समझते हैं, ये उन चीज़ों की बात नहीं है। तो आपके जो पर्सन है ना व्यूअर्स, कहीं ना कहीं उनका जो दिल है वो इनको ये बताने लगा है, उनको ये समझाने लगा है कि या तो इससे दूर नहीं रह सकता, या तो इससे दूर नहीं रह सकती, इसके साथ मतलब तेरा होना इसी के साथ में है, अगर तू खुश रह पाएगी तो इसके साथ में ही रह पाएगी। तूने ब्रेकअप तो कर लिया या तेरा ब्रेकअप तो हो गया, लेकिन तू फिर भी क्या खुश है इसके बिना? तो इनका दिल कहता है नहीं यार, मैं ते उसके बिना खुश नहीं हूँ, मुझे उसकी याद आती है, मुझे उससे कनेक्ट होना है, यानी आपकी बात है। तो कमिंग टुगेदर में सबसे पहले आपके पर्सन इसीलिए आए हैं, आपके पास में जुड़ना इसीलिए चाहते हैं क्योंकि उनको आपके साथ में एक ऐसा ही रिश्ता फील हो रहा है जो कि उनको किसी और के साथ में फील नहीं हो रहा। तो ये ये बहुत ही बड़ा रीज़न है, क्योंकि हम इंसान जो होते हैं कहीं ना कहीं देखो उसी के साथ में जुड़ना चाहते हैं जिसके साथ में हमें बॉन्डिंग महसूस होती है। तो आपके पर्सन के साथ में अगर आपका रिश्ता जो बन रहा है या बनेगा अब, तो वजह बहुत सॉलिड है, इस वजह को इग्नोर नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो बहुत अच्छी एनर्जी आई है। ब्लॉसमिंग की एनर्जी यहाँ पे क्यों लाए हैं, किन चीज़ों को इस कनेक्शन में होते हुए देखना चाहते हैं डिवाइन एंजल, प्लीज़ मुझे बताएं वो इस कनेक्शन में किन चीज़ों को अब होते हुए देखना चाहते हैं। ओके, वो अभी इस वक्त व्यूअर्स इस कनेक्शन के अंदर आपको अपनी लाइफ में देखना चाहते हैं, जैसे वो अभी राइट नाउ आपको बहुत मिस कर रहे हैं। वो इस वक्त इस वक्त ठीक है, राइट नाउ, ये जिस वक्त आप इस रीडिंग को देख रहे हो, ये बस इस वक्त की वो एनर्जी है जहाँ पर आपका पर्सन कह रहा है काश तुम इस वक्त मेरे पास होते, मैं तुम्हें बहुत मिस कर रहा हूँ या बहुत मिस कर रही हूँ।
मेरी ज़िंदगी में तुम्हारी बहुत कमी है। इस कमी को ये व्यक्ति बहुत महसूस कर रहे हैं, इस कमी को पूरा कोई और नहीं कर सकता। ऑब्वियसली जब आप ही इनकी कमी हो, आप ही इनकी कमज़ोरी बन गए हो, तो यस आपके पर्सन आपको अपनी कमज़ोरी कह रहा है कि प्यार की कमज़ोरी सबसे बड़ी कमज़ोरी होती है, क्योंकि प्यार कहते हैं ना किसी की ताकत भी बनता है और किसी की कमज़ोरी भी बनता है। कम ताकत बनेगा तो दुनिया जीत लेगा, कमज़ोरी बनेगा तो दुनिया से हार जाएगा। तो इस वक्त आपके पर्सन व्यूअर्स आपको अपनी कमज़ोरी ही बना बता रहे हैं, जैसे वो कह रहे हैं कि वो हार रहे हैं बिना आपके, वो अपनी ज़िंदगी में कुछ अचीव नहीं कर पा रहे हैं बिना आपके, उनको उनका कहीं मन नहीं लग रहा है बिना आपके, उनकी ज़िंदगी बेरंग है बिना आपके। तो ये हार ही है जो इस व्यक्ति की कहीं ना कहीं नज़र आ रही है। तो ये व्यक्ति व्यूअर्स आपको अपनी ज़िंदगी में इस वक्त राइट नाउ तो बहुत मिस कर रहे हैं और इस वक्त ही आपको अपने पास में देखना चाहते हैं। क्या इनको कहना चाहते हैं इनके पर्सन? डिवाइन एंजल प्लीज़ मुझे बताएं। लिसन की एनर्जी में इनके पर्सन इनको क्या कहना चाहते हैं? प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स मुझे बताएं वो क्या कहना चाहते हैं और क्या सुनना चाहते हैं मेरे व्यूअर्स से। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स गाइड करें। कम्युनिटी, वो आपको ये कहना चाहते हैं और आपसे यही सुनना चाहते हैं कि you are part of my life और मैं तुम्हारी लाइफ का हिस्सा हूँ। आप उनको ये ही कह दो, ठीक है, जैसे कि आप उनको स्वीकार कर रहे हो, आप उनको ये कह दो बस, और वो आपकी लाइफ में वापस आ रहे हैं। आपके पर्सन आपको ये कहना चाहते हैं। तो ये एनर्जी कहीं ना कहीं दिखाती है कि आपका जो पर्सन है they coming back to your in your life. आपके पर्सन की यही एनर्जी है, जैसे वो यही आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि देखो इस कनेक्शन में वो आपके साथ में एक बॉन्डिंग ही महसूस कर रहे हैं, ठीक है। और ये बॉन्डिंग ही है वीवर जो कहीं ना कहीं इस व्यक्ति को आपकी तरफ धकेल रही है, आपके साथ में जुड़ने पे मजबूर कर रही है, इस व्यक्ति को ये एहसास दिला रही है। जैसे कहते हैं ना कि यार जहाँ घर में घर परिवार जब आपका साथ में होता है तो आपके अंदर एक स्ट्रेंथ आती है, आप एक ताकतवर महसूस करते हो। तो यस आपके पर्सन आपके साथ में जब वो होते हैं तो उनको एक अंदर से अंदरूनी ताकत मिलती है, ठीक है। जैसे परिवार की ताकत जो होती है ना, वो यहाँ पर आपका पर्सन समझने लगा है आपके साथ में। तो आपका पर्सन आपको अपनी परिवार की एनर्जी दे रहा है, यानी वो आपको अपनी परिवार कह रहा है, परिवार की तरह आपको समझ रहा है और वो यस आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं वापस से यहाँ पर आना चाहता है। ये एनर्जी वही दिखाती है, क्योंकि नंबर एट की एनर्जी भी यहाँ पर आई है ना, तो ये एनर्जी यही दिखा रही है कि कहीं ना कहीं इस कनेक्शन में जो है एक रिश्ता यहाँ पे आपका जो पर्सन है वो आप ही के साथ में फील कर पा रहा है, वो किसी और के साथ में फील यहाँ पे नहीं कर पा रहा। तो इस रिश्ते पे आपका जो पर्सन है वो वर्क करना चाहता है, वो आपको यही कहना चाहता है या फिर आपको समझाना चाहता है। हार्ट चक्रा यहाँ पर ओपन अप हो रहा है डिवाइन एंजल, इसमें क्या वजह है? ये हार्ट चक्रा पे ओपन अप की एनर्जी क्यों आई है? डिवाइन एंजल प्लीज़ क्लेरिफाई करें।
हार्ट चक्रा पे ओपन अप की एनर्जी क्यों आई है डिवाइन? यंग एनर्जी है। ये एनर्जी दिखाती है कि कहीं ना कहीं आपका जो पर्सन जो मस्कुलाइन एनर्जी में है, ठीक है, डिवाइन मस्कुलाइन एनर्जी में, क्योंकि सोलमेट का कार्ड भी आया है, तो सोलमेट के साथ साथ आप लोग, कुछ लोग ऐसे भी व्यूअर जो यहाँ पे आ, देखो इस कनेक्शन में एक्शन कहीं ना कहीं होने जा रहा है, यानी कि हार्ट चक्रा, हार्ट चक्रा को व्यक्ति प्रेफरेंस दे रहा है। हार्ट मतलब दिल, दिल यानी डिज़ायर, उसकी इच्छाएं, उसकी फीलिंग। तो कहीं ना कहीं व्यूअर्स आपका जो पर्सन है इस कनेक्शन में अगर हम देखें तो बॉटम की एनर्जी बहुत अच्छी आई है, जो दिखाती है कि आप तक पहुंचने के लिए, क्योंकि मस्कुलाइन एनर्जी यहाँ पर आई है, आप तक पहुंचने के लिए आपका पर्सन को जो करना पड़ेगा, आपका पर्सन वो यहाँ पे करने के लिए रेडी नज़र आ रहा है। यानी कहीं ना कहीं जो व्यक्ति हिचकिचा रहा था, जो करना नहीं चाह रहा था या जो उससे हो नहीं पा रहा था, तो यहाँ पर जैसे कहते हैं ना, बड़ी शिद्दत से, बहुत शक्ति के साथ में ये व्यक्ति वो करने के लिए यहाँ पर अपनी इच्छा दिखा रहा है, जो कहीं ना कहीं इस कनेक्शन में रिक्वायर भी थी, ठीक है। तो ये व्यक्ति ने व्यूअर्स कहीं ना कहीं बहुत समय से कोई एक्शन नहीं लिया है आपकी तरफ, ये चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाती हैं, क्योंकि हार्ट चक्रा ब्लॉक था। कुछ लोगों का तो अभी तक ब्लॉक है, लेकिन उस पर हलचल हो रही है, तो डेफिनेटली हलचल को आपको एनहेंस करना होगा, एनहेंस होगी एनर्जी, क्योंकि इंसान जब किसी की तरफ आकर्षण में होता है, किसी के साथ में प्यार में होता है, तो ही तो उसको पाने के लिए करता है। तो आपके पर्सन की तो एनर्जी यहाँ पर ऑलरेडी आ ही रही है कि वो आपको पाना ही चाहते हैं, तो definitely they will do some action for you, ऐसा नज़र आ रहा है। ट्रस्ट की एनर्जी यहाँ पर आई है डिवाइन एंजल, ये इनको किस बात का यकीन दिलाना चाहते हैं, प्लीज़ डिवाइन एंजल क्लैरिफाई करें। मेरे व्यूवर्स को उनके पर्सन किस बात का यकीन दिलाना चाहते हैं? आपको ये यकीन दिलाना चाहते हैं आपके पर्सन की कहीं ना कहीं वो आपके हैं, आप ही से प्यार करते हैं, वो आपके लिए लॉयल रहेंगे इन फ्यूचर, आपके लिए कमिटेड रहेंगे, वो आपको अपनी हस्बैंड या अपनी वाइफ की तरह रखेंगे या फिर आपसे शादी करेंगे। कहीं ना कहीं उनका दिल सिर्फ आपके लिए रहेगा। वो मतलब एक तरह से अपने आप को किसी के लिए बुक कर लेना, ठीक है, किसी के नाम कर देना, किसी को अपना बना लेना, किसी के हो जाना। तो आपका पर्सन आपको ये ट्रस्ट दिलाना चाहता है, ये यकीन दिलाना चाहता है कि इस कनेक्शन में जो पहले हुआ है वो अब नहीं होगा। जो इन्होंने गलतियां पहले कर दी हैं वो ये गलतियां आपका जो पर्सन है इन फ्यूचर नहीं करेगा या नहीं करेगी। अब वो आपके लिए लॉयल रहेंगे, उनका दिल आपके लिए लॉयल रहेगा। यानी कहीं ना कहीं हो सकता है भाई इनसे आपके कनेक्शन में डिसऑनेस्टी हुई है, ठीक है, कुछ बातों को लेके चीज़ें गड़बड़ा गड़बड़ को रिप्रेजेंट कर रही हैं, लेकिन आपका जो पर्सन है व्यूअर्स वो आपको इस बार यकीन दिलाना चाहता है कि वो चेंज हो रहा है और वो आपके लिए ही चेंज हो रहा है बेसिकली, क्योंकि वो देखो चेंज होना ही कहीं ना कहीं सबसे पहले इस कनेक्शन की शर्त नज़र आ रही है। क्योंकि मैं यहाँ पर जो एनर्जी देख पा रही हूँ ना, वो यही दिखाती है कि आपको भी कहीं ना कहीं इस व्यक्ति के अंदर यही तो चाहिए कि यार मेरा व्यक्ति है, मेरा पर्सन है, तो वो मेरे लिए लॉयल रहे, कमिटेड रहे, जस्ट लाइक जस्ट लाइक कि आप हो उनके लिए लॉयल हो, कमिटेड हो, उनके लिए प्यार महसूस करते हो, उनके साथ में जुड़ना चाहते हो, तो एक कमिटमेंट के साथ में जुड़ना चाहते हो। तो वही कहीं ना कहीं आपका जो पर्सन है व्यूअर्स, वो यहाँ पर आपको यकीन दिलाना चाहता है कि अगर वो इस बार जैसे कि आपकी लाइफ में आने की यहाँ पर प्लानिंग कर रहे हैं, आपके साथ में जुड़ने की यहाँ पर इच्छा रख रहे हैं, तो डेफिनेटली वो आपके लिए ये सब कुछ तो कर ही सकते हैं। रीच आउट में क्यों दिक्कतें आ रही हैं डिवाइन एंजल, प्लीज़ मेरे व्यूअर्स तक इनके पर्सन अभी तक रीच आउट क्यों नहीं कर पा रहे हैं, प्लीज़ वो हमें बताएँ रीच आउट में क्या दिक्कत आ रही है। हायर पावर, ठीक है, इस कनेक्शन में यानी कहीं ना कहीं जो उनका दिमाग है वो इनको आप तक जो है कनेक्ट होने से रोकता है। अब ये हायर पावर की एनर्जी क्यों आई है? क्योंकि हायर पावर यहाँ पे क्या दिखाता है कि कहीं ना कहीं इनके दिमाग में कुछ ऐसी बातें भी हैं जो आपके दिमाग में भी हैं। मे बी आप इनसे कुछ सच जानना चाहते हो, कुछ सच सुनना चाहते हो, किसी कहते हैं ना कुछ एक्सेप्टेंस चाहते हो, ये स्वीकार स्वीकार जिस क्या बोलते हैं उसको, हाँ इंग्लिश में एक्सेप्टेंस ही बोलते हैं कि हाँ तुमने ये किया है तो उसको एक्सेप्ट करो या फिर अपने मुंह से कबूल करो। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं नज़र आ रही हैं व्यूअर्स। आपका जो पर्सन है अगर अब तक अब, अभी तक आप तक रीच आउट नहीं किया जा रहा है या नहीं कर पा रहा है, तो कुछ ना कुछ ऐसा है जो आपका पर्सन आपको देखो नहीं बताना चाहता या नहीं बता पा रहा, या फिर ऐसा नज़र आ रहा है कुछ सच जो है वो बहुत ही कभी-कभी कड़वे होते हैं, उनको बर्दाश्त करना, डाइजेस्ट करना बड़ा मुश्किल होता है। तो उनको ये लग रहा है कि अगर ये आपके तक आप तक आएंगे तो आप बेसिकली उनसे वही पूछोगे कि अभी तक तुमने ऐसा क्यों किया, किस वजह से किया, तुम्हारी लाइफ में कोई और थी ना, तुम तुम किसी और से कनेक्टेड थे ना, तुम्हारा किसी और से संबंध था ना। तो ये कहीं ना कहीं कड़वे है, तो ये चीज़ें आपको नहीं पूछनी। आपका पर्सन इन चीज़ों को कहीं ना कहीं कंसिडर नहीं करना, करना चाह रहा, क्योंकि वो आपके साथ में एक न्यू बिगनिंग करना चाह रहा है। देखो उससे गलती हो गई, वो अपनी गलती मान रहा है, ठीक है, और वो आपसे जुड़ना भी चाह रहा है, क्योंकि उसकी सबसे पहले तो उसकी जो एनर्जी आई है वो आप तक कमिंग टुगेदर की विद द सोलमेट कार्ड। तो आपका पर्सन लौट के ही आपके पास में इसीलिए आना चाह रहा है क्योंकि वो इन चीज़ों को समझने लगा है कि अगर वो दूसरे व्यक्ति के पास में गया है तो उससे गलती हुई है, अगर उसने दूसरों को कंसीडर किया, दूसरों की बातों को वैल्यू करी है तो उससे गलती गलती हुई है, दूसरों को ज़्यादा प्रायोरिटी दी आपसे ज़्यादा तो वो गलती हुई है। तो ये कहीं ना कहीं आपके पर्सन की एनर्जी यहाँ पर दिखा रही है। लेकिन आपकी तरफ से उठने वाले सवाल ही उनको कहीं ना कहीं आपकी तरफ आने से रोकते हैं और कोई यहाँ पे वजह नहीं है। आपका पर्सन यहाँ पर थर्ड पार्टी को कोई वजह नहीं मान रहा है। Third party not a big deal. तो थर्ड पार्टी को छोड़ना इनके लिए कोई बहुत बड़ी एनर्जी नहीं है, क्योंकि आपका जो पर्सन यानी कि थर्ड पार्टी को लेके सीरियस नहीं है, कमिटेड नहीं है। आपका पर्सन आपको लेके कमिटेड होना चाहता है, तो लेकिन वो आपकी तरफ से उठते हुए सवालों को, जैसे आपकी आंखें जो उनसे पूछ रही हैं, जो आपके दिमाग में सवाल है, ये उनसे डरता है, ठीक है। गिविंग एंड रिसीविंग में क्या है डिवाइन एंजल, वो इनको क्या देना चाहते हैं, इनसे क्या लेना चाहते हैं, प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स क्लेरिफाई करें, वो इनको क्या देना लेना चाहते हैं मेरे व्यूअर्स से।
क्या देना लेना चाहते हैं? क्लीन इट अप। देखो यहाँ पर क्या देने लेने की बात हो रही है कि क्लीन इट अप कर दो, यानी कि कहीं ना कहीं चीज़ें निकाल दो बेसिकली मन से अपने, कि आप अपने मन से कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको निकाल देनी चाहिए तो वो निकाल दो, और कहीं ना कहीं बस मतलब नेगेटिविटी निकाल दो, ठीक है, पॉजिटिविटी को रिसीव करो, नेगेटिविटी निकाल दो, तो एनर्जी कहीं ना कहीं नज़र आ रही है, ठीक है। तो आप इस बात को समझो Viewers कि इस कनेक्शन में आप भी कहीं ना कहीं यही चाह रहे हो कि अगर आपके पर्सन आपकी तरफ आएँ तो भाई थर्ड पार्टी को छोड़ के आएँ, यानी क्लीनिंग हो। जब क्लीनिंग होगी कोई चीज़ों की तभी तो कहीं ना कहीं रिसीविंग हो पाएगी, ठीक है। तो आपकी ये शर्त भी है कि भाई थर्ड पार्टी को निकालो तो मेरे पास आना, या फिर कहीं ना कहीं जो भी मन में मैल है, विचार हैं एक दूसरे के साथ में नेगेटिव, उनको रिसीव, नेगेटिविटी को क्लीन करो, फिर पॉजिटिविटी को रिसीव करो। तो आपका पर्सन ये चाहता है कि आप अपने मन में से इनको लेके जो भी नेगेटिविटी है उसको निकाल दो, बेसिकली उनका कहना ये है। शेयर द लव की एनर्जी आई है। शेयर द लव में इनको, मेरे Viewers को ये क्या देना चाहते हैं डिवाइन एंजल, क्या देना चाहते हैं? गो द डिस्टेंस, ठीक है। आपके पर्सन ने आपसे डिस्टेंस मेंटेन किया, ठीक है, एक दूसरे के साथ में एक दूसरे डिस्टेंस क्रिएट हुआ। अब जो भी थे, जो मन मुटाव थे उनकी वजह से हुआ, जिनसे हार्ट ब्रेक हुआ, हार्ट ब्रेक की वजह से कुछ इनको भी हर्ट हुआ, कुछ आपको भी हर्ट हुआ, एक दूसरे के साथ में चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड हो गई। तो आपका जो पर्सन है Viewers, वो आपके साथ में लव शेयर करना चाहता है, अपना प्यार शेयर करना चाहता है, सो दैट ये जो रिश्ता है ये हील हो सके। और वो आपसे भी यही चाहता है कि आप भी उनको यही दें, आप भी उनको ये प्यार दें, क्योंकि इस रिश्ते में जब तक हीलिंग नहीं, मतलब हीलिंग तब तक नहीं होगी जब तक प्यार एक दूसरे के साथ में एक्सचेंज नहीं होगा, फीलिंग एक दूसरे के साथ में एक्सचेंज नहीं होगी। लेकिन फीलिंग में कुछ ये नहीं है कि नेगेटिव एनर्जी एक्सचेंज की जाए, एक दूसरे को समझने की एनर्जी एक्सचेंज होनी चाहिए, एक दूसरे के साथ में जो डिस्टेंस है उसको ख़त्म कर दिया जाए। तो यहाँ पे डिस्टेंस को ख़त्म करवाना ही आपके पर्सन का जो मेन पर्पस है वो नज़र आ रहा है, यानी आप दोनों के बीच में जो बढ़ती हुई दूरियाँ हैं ये इस व्यक्ति को परेशान यहाँ पे आज रात कहीं ना कहीं कर रही है। अपॉर्चुनिटी की एनर्जी यहाँ पे डिवाइन एंजल मुझे बताएं क्यों आई है, ये क्या अपॉर्चुनिटी तलाश रहे हैं या क्या अपॉर्चुनिटी इन्होंने मिस करी है, डिवाइन एंजल प्लीज़ मुझे बताएं। Okay, to be fair, yes. देखो आपने इनको मौके दिए थे चीज़ों को सही करने के, सच बोलने के, रिलेशनशिप में सही डिसीजन के, कहीं ना कहीं ऐसा नज़र आता है। लेकिन वही अपॉर्चुनिटी तो कहीं ना कहीं मिस हुई है, यानी इनके पास में आपने इनको जस्टिस की एनर्जी यहाँ पे क्या दिखाती है, जस्टिस की एनर्जी यहाँ पे ये दिखाती है कि अगर ये ऑनेस्टी के साथ में इस कनेक्शन में चलते तो शायद ये सिचुएशन आज क्रिएट ही नहीं होती। यहाँ पर ऑनेस्टी नहीं थी। इनको आपने मौका भी दिया था कि अपनी चीज़ों को जो उन्होंने डिसऑनेस्टी इस कनेक्शन में की है उसको ये ठीक करें, अपने डिसीजन मेकिंग सही करें, चीज़ों को सही तरीके से लेके चलें, इस कनेक्शन को सही तरीके से लेके चलें, आपसे सच बोलें, सच ना छुपाएं। तो ये इस कनेक्शन में कहीं ना कहीं आपके पर्सन ने यहाँ पे नहीं की, और यही आपके पर्सन को यहाँ पे समझ में आ रहा है कि यार कहीं ना कहीं अगर वो आपके साथ में क्लियर करके चलते हर चीज़ को क्लैरिटी के साथ में चीज़ें लेके चलते तो शायद ये सिचुएशन क्रिएट ही नहीं होती। उन्होंने भी आपके साथ में एक आवरण ओढ़ ओढ़ लिया था। आवरण मतलब एक झूठ का। उन्होंने एक झूठ को छुपाने के लिए दस झूठ बोले, दस पे सौ झूठ बोले। तो यही होता, झूठों की उम्र ज़्यादा लंबी नहीं होती पर उसको खींचने की कोशिश ज़रूर की जाती है और सच जो होता सामने आ ही जाता है एक ना एक दिन। तो वही आपके सामने भी आया है, इनका भी सच, इनके रिश्ते का भी सच। तो यही है Viewers, आज आपके पर्सन अपनी सच्चाई को आपके सामने आने से नहीं रोक पाए हैं, लेकिन वो इस सच्चाई को फेस भी नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि वो सच्चाई से ये खुद अपना मुंह जो है छुपा रहे हैं, उसको फेस नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि इनको वो सच्चाई से आपके पर्सन को खुद यहाँ पे नफरत है कि उनसे ये कैसे हो गया, उनसे ये गुनाह कैसे हो गया। किस चीज़ का इंतज़ार है इनके पर्सन को डिवाइन एंजल इस कनेक्शन में? अब किस चीज़ का इनको इंतज़ार है? ओके, इनको इंतज़ार है Viewers इस कनेक्शन के अंदर चीज़ों को फिर से अच्छा होते हुए देखने का आपके पर्सन को। जिस चीज़ का आपको भी इंतज़ार है ना, उसी चीज़ का आपके पर्सन को भी इंतज़ार है कि कब आप दोनों के बीच में चीज़ें ख़त्म होंगी, यानी दूरियां ख़त्म होंगी, जो प्रॉब्लम्स है वो ख़त्म होंगी, एक दूसरे के साथ में जो चीज़ें हैं बेहतर नज़र आएंगी। यानी कि व्यक्ति कहीं ना कहीं एफर्ट ले रहे हैं या ले चुके हैं, ऐसा यहाँ पे नज़र आ रहा है। और जो एफर्ट आपके कनेक्शन में, क्योंकि यंग एनर्जी भी आई है ऑब्वियसली, तो ये एक चीज़ की तरफ दिखाती है कि व्यक्ति जो है एक एक्शन वाली एनर्जी में आ रहा है, यानी कि वो व्यक्ति कोई ना कोई आपकी तरफ या तो एक्शन ले चुका है तो उसके रिजल्ट का इंतज़ार कर रहा है कि अब आपकी तरफ से क्या रिजल्ट आएगा। और इन फ्यूचर अगर कोई रिजल्ट लेने वाले भी हैं, क्योंकि ऐसा नज़र आ रहा है कि भाई ये व्यक्ति डेफिनेटली आपके साथ में जुड़ने के लिए एक्शन तो लेंगे ही लेंगे, तो एक्शन लेंगे तो आपकी तरफ से क्या उसका रिजल्ट रहेगा, आप उनको पॉजिटिव रिस्पॉन्स देंगे या नेगेटिव देंगे, लेकिन उम्मीद तो पॉजिटिव की है इनको कहीं ना कहीं। देखो इंतज़ार उसी चीज़ का होता है जहाँ पर इंसान कोई ना कोई उम्मीद लगा के चलता है कि यहाँ पे ये मुझे रिजल्ट मिलेगा, मैंने एक्शन लिया है। तो आपके पर्सन भी ऐसा नज़र आ रहा है कि आपकी तरफ से कोई ना कोई एक्शन का यहाँ पे इंतज़ार कर रहे हैं कि अब आपकी तरफ से क्या एक्शन आएगा, ठीक है, क्या क्या वो पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव होगा तो वेल एंड गुड है, तो तो फिर बहुत अच्छी बात है। थर्ड आई चक्रा में ये क्या देख पा रहे हैं डिवाइन एंजल, प्लीज़ मुझे बताएं किन चीज़ों की क्लैरिटी मिली है इनको। न्यू लाइफ, इनको ये चीज़ की क्लैरिटी मिली है कि आपके साथ में अगर ये न्यू लाइफ यहाँ पे शुरू करते हैं तो कहीं ना कहीं इनकी लाइफ आपके साथ में बेहतर होगी और इनको एक अपनी ज़िंदगी एक बेहतर सिरे से जुड़ने का आपके साथ में मौका मिलेगा और ये अपनी ज़िंदगी को एक बेहतर लाइफ बना पाएंगे, क्योंकि लॉयल्टी तो आपकी तरफ से अवेलेबल है, ठीक है। जब यहाँ पर आपका पार्टनर ही आपके साथ में लॉयल हो तो फिर चिंता नहीं रहती ना, फिर डर नहीं रहता कि यार कुछ होगा, मतलब साथ में खड़ा है व्यक्ति यार मेरे सुख में दुख में, तो क्या ही बात है, मुझे छोड़ के तो नहीं जाएगा, कोई तो है जिसको मैं अपना कह सकूँगा या कह सकूँगी। तो आपके पर्सन को एटलीस्ट आपके साथ में न्यू लाइफ स्टार्ट करेंगे ना आपके पर्सन, तो उनको चिंता नहीं रहेगी आपको लेके, क्योंकि वो जानते हैं आप उनके लिए कितने लॉयल हो, कितने आप उनके लिए ट्रस्टेबल पर्सन हो, कितना आप उनका साथ दे सकते हो, आप उनके लिए किस हद तक जा सकते हो, किस हद तक आप उनके साथ निभा सकते हो। तो ये व्यक्ति को आपको लेके चिंता नहीं है, ये व्यक्ति सच में आपको लेके चिंतित नहीं है, ये चीज़ों को उनको क्लैरिटी है उनको पास में।
जस्ट ब्रीथ की एनर्जी डिवाइन एंजल यहाँ पे क्यों आई है? किन चीज़ों को ये फील करना चाहते हैं? डिवाइन एंजल प्लीज़ मुझे बताएं किन चीज़ों को ये फील करना चाहते हैं। ट्रेजर <laughs> इस कनेक्शन में हैप्पीनेस, आपका पर्सन आपके साथ में कनेक्ट होके इन्हीं चीज़ों को फील करना चाहता है। ये नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी को कहीं ना कहीं एनर्जी रिप्रेजेंट करती है, जहाँ पर इंसान अपनी ज़िंदगी में मतलब अ, सब पा चुका है। तो ये फील करना चाहते हैं कि उन्होंने जो चाहा वो उनको मिल गया और उनकी चाहत ही आप हो। तो ये कहीं ना कहीं आप समझ सकते हैं कि भाई सामने वाला जो व्यक्ति है वो आपके साथ में कनेक्ट होकर अपनी ज़िंदगी को एक सुकून के साथ में गुजारना चाहता है। ये उसकी चाहत है, वो आपको नहीं पाना चाहता, वो आपके साथ में जो जुड़ा हुआ सुकून है ये दोनों को पाना चाहता है। क्योंकि आप, आप ही, आप अकेले नहीं आ रहे हो उनकी ज़िंदगी में, आप अपने साथ में इनकी ज़िंदगी की ब्लेसिंग्स लेके आ रहे हो, अबंडेंस लेके आ रहे हो, एक रिश्तों की अबंडेंस। यहाँ पर कहीं ना कहीं वो चीज़ें यहाँ पे नज़र आ रही हैं, ठीक है। तो आप समझ सकते हो व्यूअर्स आपकी इंपॉर्टेंस आपके पर्सन की लाइफ में यहाँ पे क्या बन गई है। और ये व्यक्ति कहीं ना कहीं इन चीज़ों को समझ भी चुका है। बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जी यही, यही इसी तरफ इशारा कर रही है। तो बहुत बहुत प्यारी एनर्जी व्यूअर्स यहाँ पर आज मुझे रिसीव हुई है। इस एनर्जी को आप लोग भी रिसीव करो। ओके, गॉड ब्लेस यू मेरी तरफ से आप सभी को। चलिए कुछ और मैसेज मैं यहाँ पर आपके लिए निकालने जा रही हूँ। या मैं आज आपके लिए लकी चार्म लेने वाली हूँ, ठीक है। आई होप सो आपको नज़र आ रहा हो, थोड़ा लाइट मैं बढ़ा लेती हूँ। Okay viewers, so let's see please universe angels मेरे व्यूअर्स के लिए इनके पर्सन की तरफ से टू हार्ट मैसेजेस और क्या है। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स गाइड करें। वाओ, यहाँ पर आपकी देखो रिलेशनशिप में कितनी ब- बढ़िया एनर्जी आई। आप में से कुछ लोग हो सकता है माँ शक्ति के आराधक हैं, मतलब उनके उपासक हैं, उनकी पूजा करते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे बहुत स्ट्रांगली फील हुआ है। और ये एनर्जी यहाँ पे ये भी बताती है कि जब कहते हैं ना माँ शक्ति बहुत बहुत कुछ कर सकती है, उनकी एनर्जी का तो जैसे पार ही क्या है, कोई नहीं जान सकता कहाँ तक उनकी एनर्जी जा सकती है। तो यस, आपके ऊपर माँ शक्ति की यहाँ पे ब्लेसिंग्स मुझे नज़र आ रही है। आपके कनेक्शन में अ, सबसे पहले मुझे की की एनर्जी मिली है, जो कहीं ना कहीं ये दिखाती है इस कनेक्शन के अंदर चीज़ें अब अनब्लॉक होने जा रहे हो। आप लोग अगला, अगर आप लोग ब्लॉक हो तो अनब्लॉक होने जा रहे हो। आपको देखो आपके पर्सन अपने दिल की बात बताना चाहते हैं, आपको अपना दिल की अपनी फीलिंग शेयर करना चाहते हैं, आपके साथ में अपना दिल जोड़ना चाहते हैं, ठीक है। वो आपके दिल को भी खोलना चाहते हैं। जैसे वो कह रहे हैं कि यार अपना दिल खोल दो, अपने दिल के दरवाजे खोल दो इनके लिए, क्योंकि ये उसमें रहना चाहते हैं, ये उसके अंदर अपनी ज़िंदगी बैठ के जीना चाहते हैं, ये आपके दिल में रहना चाहते हैं। तो अपने दिल को अनलॉक कर दो। आपके पर्सन का सबसे पहले आपको लेकर ये मैसेज आया है। यहाँ पर मुझे एनर्जी मिली है क्रॉस की, जो कि कहीं ना कहीं ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ इशारा कर रही है, यानी इस कनेक्शन के अंदर कुछ चीज़ें एंड होने वाली है, यानी कि एक ऐसा फेज़ जो आपके रिलेशनशिप को एक दूसरे से दूर रखता है, एक दूसरे से कहीं ना कहीं आप दोनों को डिस्कनेक्ट करता है, ठीक है। तो ये जो फेज़ है जो कहीं ना कहीं डिफ़िकल्टीज से भरा हुआ था, जिसमें ट्रस्ट इश्यूज थे, जहाँ पर एक दूसरे के साथ में मन मुटाव थे, जहाँ पर एक दूसरे के साथ में बॉन्डिंग नहीं बन पा रही थी, जहाँ एक दूसरे को लेके कमिटेड नहीं था, ट्रस्ट, मतलब आप समझ सकते हैं बहुत सारी परेशानी जिसमें ये कनेक्शन फंसा हुआ चल रहा था, तो वो यहाँ पर कहीं ना कहीं एंड होने वाला है। Why I am saying this, क्योंकि नेक्स्ट एनर्जी मेरे पास बहुत प्यारी आई है जो कहीं ना कहीं एक दूसरे के साथ में दिल को जोड़ना दिखाती है।
तो इस कनेक्शन में आप दोनों का जो दिल है एक दूसरे के साथ में इस तरीके से जुड़ा हुआ है, जहाँ पर अगर एक भी टूटा तो डेफिनेटली ये फिर दूसरा दिल भी टूटेगा, उसकी भी कहीं ना कहीं जो खूबसूरती है, जो सुकून है, वो यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। तो आप दोनों का दिल एक दूसरे के साथ में इस तरह से जुड़ा हुआ है कि एक भी अगर अलग हो गया तो फिर दूसरा तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं टूट ही जाएगा। तो ये कहीं ना कहीं इम्पॉसिबल है आप दोनों को एक दूसरे से अलग कर अलग कर पाना। तो आपका पर्सन भी यहाँ पर यही कह रहा है, क्योंकि वो भी आपसे ये कह रहा है कि मेरा दिल भी तुमसे इसी तरह से जुड़ा हुआ है जिस तरह से कहीं ना कहीं आपका दिल उनसे है या उनके लिए रहा है, ठीक है? तो वो आपसे कभी अलग नहीं हो सकते, कभी जुदा नहीं हो सकते। उनके दिल का एक हिस्सा, देखो अगर आप अलग हुए तो आपका दिल का एक हिस्सा उनके साथ में रह जाएगा। ऑब्वियसली कहीं ना कहीं एक हिस्सा उनके साथ में, क्योंकि वो जुड़ा हुआ है। कितना ही आप उनको अपने आप से दूर रखने की कोशिश करो, आप भी नहीं रख पाओगे। आपको कहीं ना कहीं वो हिस्सा आपका आपको याद दिलाएगा ही दिलाएगा कि मैं तेरे साथ में नहीं हूँ, ठीक है? तो आपको अधूरापन फील ही होगा। ऐसे ही आपके पर्सन की एनर्जी, जहाँ पर अगर वो आपसे अलग हुए तो अपना एक हिस्सा आपके साथ में छोड़ जाएंगे। और उन्होंने यही किया कि उनका एक हिस्सा लाइफ का, उनकी उनकी यादों का, उनके दिल का आपसे जुड़ा रह गया। वो चाह के भी आपसे पूरी तरह से डिटैच नहीं हो पाए और वही हिस्सा उनको आपसे फिर से जोड़ने पे उनको मजबूर कर गया है। ये एनर्जी गाइस यहाँ पर है, यानी कि कहीं ना कहीं दोनों एक दूसरे के साथ में हमेशा जुड़े ही रहोगे, बाय हार्ट, बाय बाय आप समझ सकते हैं आगे मैं क्या ही बोलूँ। और कहीं ना कहीं इस कनेक्शन में डेफिनेटली जो ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है माँ शक्ति की कृपा से ही हो रहा है। तो आप उनको थैंक यू बोलो, उनको धन्यवाद दो, क्योंकि उनकी कहते हैं ना मर्जी के बिना तो कुछ भी नहीं हो सकता। तो यस, आपके कनेक्शन में एक बेहतर एनर्जी का कहीं ना कहीं जैसे कहते हैं ना प्रवेश होने जा रहा है और वही आपकी ज़िंदगी में नए लाइन नई लाइफ की जो यहाँ पर एनर्जी आई है वो यहाँ पे क्रिएट कर रही है। यानी कि बेहतर अपॉर्चुनिटी जहाँ पर आप दोनों एक दूसरे के साथ में एक अच्छी तरह से रह रहे हैं, एक दूसरे के साथ में अच्छी तरह से अपनी लाइफ को बिता रहे हैं। तो यही आपका पर्सन भी बोलना चाहता है, हो सकता है वो भी माँ शक्ति के उपासक हैं, ठीक है। देखो क्योंकि माँ शक्ति जो है वो भी एक डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी है, तो डिवाइन फेमिनाइन जब किसी से कनेक्ट होंगी तो डिवाइन जो मस्कुलाइन एनर्जी वो भी कहीं ना कहीं अवेकनिंग में तो आएगी। तो ये एनर्जी कहीं से यहाँ पे नजर आ रही है आप लोगों के लिए। तो ये थी रीडिंग आप लोगों के लिए। एनर्जी को ज़रूर क्लेम करना, बहुत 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 हाई एनर्जी है, बहुत पॉजिटिव एनर्जी है। क्लेम करो वीडियो को। वीडियो कैसी लगी मुझे बताना कमेंट सेक्शन में। वीडियो को लाइक करना, शेयर को चैनल चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ऐसी और वीडियोस के लिए शेयर कर सकते हो वीडियो अगर नहीं की की है तो किसी अपने खास वन के साथ में शेयर करना चाहते हो शेयर कर लो। और पर्सनल रीडिंग अगर लेना चाहते हो व्यूवर्स तो वीडियो में दिए हुए नंबर पे आप अप्रोच करके रीडिंग बुक करवा सकते हो। तो ये थी रीडिंग आपके लिए। Bye bye, take care.